नमस्कार, आप देख रहे हैं News4Nation और मैं स्वाति पांडे आपके साथ। Bihar सरकार में शिक्षा मंत्री प्रोफेसर चंद्रशेखर सुर्खियों में छाए रहते हैं, मीडिया के हेडलाइन में बने रहते हैं। आए दिन कुछ ना कुछ ऐसे विवादित बयान दे देते हैं या ऐसे कारनामे कर देते हैं जिसके बाद वो सुर्खियों, सुर्खियां बटोरने लगते हैं। एक बार फिर से प्रोफेसर चंद्रशेखर के ऊपर जो है अब चर्चा शुरू हो गई है। चर्चा इस बात की शुरू हुई है कि प्रोफेसर चंद्रशेखर अपने ही विभाग के बड़े अधिकारी से नाराज चल रहे हैं। नाराज इसलिए चल रहे हैं क्योंकि उन्होंने अपने अधिकारी के खिलाफ एक पीत पत्र जो है वो जारी किया है। बता दें कि Bihar सरकार में शिक्षा मंत्री और आरजेडी के कोटे से मंत्री प्रोफेसर चंद्रशेखर ने अपने ही विभाग के यानी शिक्षा विभाग के अपर मुख्य सचिव kk pathak के खिलाफ एक पत्र जारी कर दिया है। अब इसके बाद Bihar में राजनीति जो है वो गरमाई हुई है। आरजेडी और जदयू आमने सामने नजर आ रही है। ऐसे में बता दें कि जून में ही kk pathak ने अपना ये नया विभाग संभाला था। kk pathak कड़क अधिकारी के रूप में जाने जाते हैं और अब जो है खबर है कि चंद्रशेखर जो कि प्रोफेसर चंद्रशेखर शिक्षा मंत्री हैं, वो अपने अधिकारी से नाराज हैं। जब इससे रिलेटेड सवाल Bihar के तमाम मंत्रियों से पूछा गया तो सबसे पहले जदयू कोटे से मंत्री श्रवण कुमार अपना पल्ला झाड़ते नजर आए। श्रवण कुमार से जब सवाल पूछा गया तो उन्होंने कहा कि मुझे आपके माध्यम से जानकारी मिल रही है, मुझे तो इसकी कोई जानकारी नहीं है, मैं पता करूंगा और तब मैं कुछ बताऊंगा। अब ऐसे में विपक्ष के दल जो है वो लगातार तंज कसते नजर आ रहे हैं, बैठे बिठाए मुद्दा मिल गया है। उपेंद्र कुशवाहा जो कि रालोजद के राष्ट्रीय अध्यक्ष हैं, उन्होंने एक बाजाबता ट्वीट किया है और ट्वीट कर नीतीश कुमार के खिलाफ और Bihar सरकार के खिलाफ तंज कसा है। उपेंद्र कुशवाहा के पहले उस ट्वीट को दिखाते हैं। देखिए आपके स्क्रीन पर इस वक्त जो ट्वीट चल रही है वो उपेंद्र कुशवाहा की है। उन्होंने कहा है, माननीय मुख्यमंत्री जी, आपका शिक्षा विभाग है या कव्वाली का अखाड़ा, जहां एक सनकी मंत्री और एक महासनकी अधिकारी के बीच भिड़ंत चल रहा है। अधिकारी ऐसा जो आप ही की तरह अपने आप को आपके बाद दुनिया का सबसे अधिक अज्ञानी समझता है और माननीय मंत्री जी के बारे में तो क्या ही कहने। शिक्षा मंत्री के काम के अतिरिक्त बाकी सभी काम करते करने में दक्षता हासिल है उनको, संभालिए सर, अन्यथा आने वाली पीढ़ी कोसेगी। तो देखिए Bihar का लचर शिक्षा व्यवस्था है, लचर शिक्षा विभाग जो है उसके वजह से हमेशा ही Bihar सरकार की भद पीटती नजर आती है और अब तो मंत्री और अधिकारी के बीच जो भिड़ंत हो गई है, इसके बाद भी Bihar सरकार की ही किरकिरी होती नजर आ रही है। अपने ही मंत्री, अपने ही अधिकारी से नाराज मंत्री जी पत्र लिख देते हैं, उसमें बहुत सारी चीजें लिखते हैं। इतना ही नहीं, अपने अधिकारी को सलाह भी दे देते हैं मंत्री जी। अब ऐसे में बीजेपी भी जहां एक तरफ लगातार नीतीश कुमार और नीतीश सरकार के खिलाफ खड़ी हो गई है, तो अब नीतीश कुमार के सबसे करीबी माने जाने वाले उपेंद्र कुशवाहा जो हैं, उन्होंने भी नीतीश कुमार के खिलाफ तंज कसा है और कटाक्ष किया है। क्या कुछ उन्होंने अपने ट्वीट के जरिए कहा है, हमने आपको सुनवाया। फिलहाल तो इस खबर में बस इतना ही। और भी वीडियोस और अपडेट्स के लिए आप देखते रहें News4Nation.